Hello everyone, welcome back to our channel. मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और खूब खुश रहो। हर दिन की तरह आज भी यही मेरी अभिलाषा है। आज मैं दो सब्जियां बनाने वाली हूँ ग्रीन वेजिटेबल्स में। एक बनाएंगे हम हरे प्याज पनीर के साथ, काफ़ी टेस्टी, और एक हम बनाएंगे पालक की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी वाली सब्जी। तो ये है बास्केट सब्जियों का पिटारा और इनका होगा खात्मा और सैलेड तो साथ में होगी ही। तो ये सब मैंने निकाल के रख लिया है। चलो शुरू करते हैं काम।
सबसे पहले पैन में डालेंगे दो चम्मच घी, एक चम्मच जीरा, हींग डालेंगे, तीन काश्मीरी लाल मिर्ची, तीन चम्मच खड़ा धनिया, तीन चम्मच मूंगफली के दाने और तीन चार चम्मच के करीब भीगी हुई चने की दाल। चने की दाल को मैंने भिगो लिया था, सबको अच्छे से मिक्स करके भून करके साइड में रख लिया। इसी के साथ यहाँ पर मैंने तीन टमाटर लिए हैं, इनको भी काट लिया और इनकी प्यूरी तैयार करेंगे। यह है अगारो का Nutri-Max Personal Blender thousand watt stainless steel body है और इसके साथ में ना तीन जार मिले हैं, एक बड़ा है, एक मीडियम है और एक एकदम स्मॉल साइज़ है। स्मॉल साइज़ बहुत ही क्यूट सा है, चटनी वगैरह के लिए या जो थोड़े से मसाले पीसने होते हैं। दो ब्लेड्स हैं, दोनों ही ब्लेड्स तीनों जार में लगा सकते हैं जब जिसकी ज़रूरत हो, जिस साइज़ की। और यहाँ पर तीन लिड भी दी गई हैं, जब आप कोई भी चीज़ इसमें पीसते हैं तो जैसे आपको बंद करके रखना है तो आप वैसे रख सकते हैं। एक यहाँ पे सिपर वाला भी है, तो ये स्मूदी वगैरह के लिए भी काम आएगा। तो ये तीन जार हैं और दो ब्लेड्स हैं और ब्लेड्स इसकी काफ़ी अच्छी हैं और इसकी बॉडी स्टील की है। तो इसमें सबसे पहले मीडियम वाले जार में मैं डाल रही हूँ ये जो मैंने मसाला भूना है, इसे हम पीस लेते हैं। तो ये बस सब मैं इसमें डाल करके ये ब्लेड लगाया और इसे पीसते हैं। बारीक नहीं पीसना है, बहुत एकदम महीन सा नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा भी रहा तो भी चलता है। तो वैसा ही मैं इसको रखूँगी क्योंकि सब्जी में डालना है ना, तो वो पालक वाली सब्जी में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मूंगफली के दाने, भुने चने और काश्मीरी लाल मिर्ची और जो घी में भुनी हुई है जीरा और हींग है, ये मसाला बहुत ही बढ़िया है। और इस मसाले को बना के आप फ्रिज में भी रख सकते हो। कभी सुबह के समय में जल्दी रहती है पालक मेथी की कोई सब्जी बनाना है तो आप इस मसाले का यूज़ कर सकते हैं। बस इसको हमने पीस करके दूसरे बर्तन में निकाल के साइड में रख लिया है। ये जो मैंने तीन टमाटर काटे हैं, इनकी हम प्योरी तैयार कर लेंगे, जिसको हम पनीर की सब्ज़ी में यूज़ करेंगे, हरे प्याज की सब्ज़ी में। तो ये सारा ग्राइंडिंग वाला काम मैं कर लेती हूँ। हालांकि मुझे अभी खड़ा धनिया भी पीसना है तो मैं अभी आधे काम कर लेती हूँ, उसके बाद फिर धनिया पीसूँगी। तो ये प्योरी तैयार हो गई, इसे साइड में रख लेंगे। ये क्यूट छोटा वाला है ना जो जार, इसमें थोड़ी सी जब चटनी बनानी हो तो बहुत बढ़िया रहता है। और बड़े वाले में मैं अभी पीसूँगी खड़ा धनिया, धनिया पाउडर बना के रखती हूँ मैं घर पर, तो वो अभी बनाऊँगी। ये जो पालक है, पालक को मैंने धो लिया है, इसकी जड़ हटा करके, मोटी डंठल हटाकर बारीक काट लिया है। हरी प्याज की भी धुलने के बाद जो नीचे की जड़ है वो हटा देंगे और जो प्याज वाला हिस्सा है वो अलग कर लेंगे और जो हरा प्याज है उसे पूरा काट करके दूसरी साइड में रख लेंगे। हरे प्याज की पनीर की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है, हरा प्याज पनीर।
और ये पालक की दूसरी सब्ज़ी बनेगी जिसे lababdar कहते हैं। तो ये प्याज जो है हमने हरा प्याज हटाया था तो प्याज वाला हिस्सा भी काट लिया है। इसी के साथ हरी मिर्ची बारीक काट ली है, लहसुन बारीक काट लिए हैं, ये छोटी छोटी सारी तैयारी कर ली। और हरा धनिया तो लगना ही <laughs> लगना है पालक की सब्ज़ी में। पनीर को फ्राई करेंगे हल्का सा, तो मैं यहाँ पर इसके पीसेस कट कर ले रही हूँ। वैसे आप बड़ा पनीर भी पूरा फ्राई कर सकते हैं और फिर उसे भी यूज़ कर सकते हैं। उसको थोड़ा सा गुनगुने पानी में डालो तो फिर वो और सॉफ्ट रहता है अगर कभी कड़ा हो जाए पनीर। पैन में एक बड़ा चम्मच जितना ऑयल डाल करके पैन में पूरे में पहले फैला देंगे। फिर ये जो पनीर के पीसेस कट किए हैं उनको डाल करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बीच बीच में उसे ऐसे हिलाते जाएँगे और बिल्कुल अच्छा सा गोल्डन कलर आने देंगे। पनीर फ्राई हो जाए चारों तरफ से, फिर इसको पनीर को फ्राई होने के बाद साइड में निकाल के रख लेंगे। पनीर की हरे प्याज के साथ सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपने कभी नहीं बनाई तो ट्राई करना। यहाँ पर तीन लौंग और एक टुकड़ा दालचीनी को हम कूट कर यूज़ करेंगे। तो मैंने पाउडर बना लिया है, इसे साइड में रखा। इसी के साथ खलबत्ते में तीन लहसुन को ऐसे कूट लेंगे, क्रश करके डालेंगे तो एक चम्मच में ये भी साइड में कर लेंगे। अभी जिस पैन में मैंने पनीर फ्राई किया था उसी पैन में ऑयल डाला है और एक चम्मच ये इस तरीके का कुटा हुआ लहसुन डाल के फ्राई किया। फिर इसमें जो वाइट प्याज है वो डाल दिया है, स्प्रिंग अनियन वाला। अब फिर इसमें टमाटो प्यूरी डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर और जीरा पाउडर, इसी के साथ कुटा हुआ दालचीनी और लौंग वाला पाउडर और नमक डाल करके मिक्स कर देंगे। ढक देंगे। टमाटर है उसका जो पानी है वो पूरा सूख जाए और अच्छे से टमाटर पक जाए। बीच बीच में उसको हिलाते जाएँगे और ढक करके उसको चेक भी करते जाएँगे। अब ये एकदम सही से पक चुका है टमाटर पेस्ट। इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा प्याज। हरा प्याज के साथ ही हम डालेंगे ये फ्राई किए हुए पनीर और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये paneer hara pyaz बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपने कभी नहीं बनाई है तो एक बार ट्राई करना। और सबसे अच्छी बात है ये बहुत जल्दी बनने वाली सब्ज़ी है। पनीर की कुछ ऐसी रेसिपी, कई बार कोई गेस्ट आ रहे हों घर पे या आपको कभी बनाना है lunch बॉक्स के लिए, हस्बैंड के ऑफिस के लिए, ये बहुत जल्दी बनती है। अब इसकी ग्रेवी के लिए हम डालेंगे दूध। यहाँ पर मैंने दूध का इस्तेमाल किया है ग्रेवी के लिए, जितना आपको चाहिए। मैंने एक कप दूध डाला है इसमें। अगर आप और पतला करना चाहें तो और डाल सकते हैं। लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा ताज़ा हरा धनिया डाल करके मिक्स कर लेंगे और गर्मा गर्म इस सब्ज़ी को सर्व करेंगे। चपाती, पराठे सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है, बहुत जल्दी बनने वाली सब्ज़ी है। और प्याज लहसुन तो ऐसे बारीक करके ही डाला है, लेकिन जो ये है ना टमाटो प्यूरी, उससे और दूध डालने से इसका टेस्ट जो है ना ग्रेवी का बिल्कुल डिफरेंट है।
अगर आप दूध नहीं डालना चाहते हैं तो आप पानी डाल सकते हैं। चलो अब बनाते हैं पालक की सब्ज़ी, palak lababdar, जिसके लिए पैन रखेंगे गैस पर। इसकी भी सारी तैयारी हो चुकी है। इस सब्ज़ी को हम घी में बनाएँगे। दो बड़े चम्मच घी गरम करेंगे, जीरा डालेंगे, बारीक कटी हुई लहसुन और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, इसी के साथ बारीक कटी हुई प्याज डाल करके भी फ्राई कर लेंगे। हल्दी पाउडर डाल करके इसको मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ में। अब डालेंगे कटी हुई पालक। पालक ढेर सारी डालो और इसमें थोड़ी सी मैंने भीगे हुए काल ये चने की दाल भी डाली है, हरा धनिया डाला है, नमक डाला है और ये जो मसाला हमने भुना था पैन में सबसे पहले और पीसा था, ये मसाला डाल करके मिक्स कर लेंगे। धीमी आंच कर लेंगे। पालक में जो मॉइस्चर रहेगा उसमें ही ये पूरी सब्ज़ी पक जाएगी। अगर आप इसे थोड़ी गीली रखना चाहते हैं इस सब्ज़ी को तो आप इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ी ड्राई सी रखी है, ये काफ़ी टेस्टी लगती है। इसमें जो मसाला है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। चने की दाल मैंने भीगी हुई इसलिए डाल दी, मैंने थोड़ी सी भिगोई थी, वो थोड़ी ज़्यादा थी मसाले से, तो मैंने उसी में मिक्स कर दी, तो पालक चना जैसा मिक्स हो गया है वो। और वो ढक करके भाप में ही और पूरी सब्ज़ी को बीच में हिलाती जा रही हूँ मैं, और ये सब्ज़ी तैयार हो गई। दाल राइस बनाया हो ना कभी, या फिर खिचड़ी बनाई हो प्लेन दाल राइस के साथ, ये सूखी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। पराठे के साथ नाश्ते में बहुत बढ़िया लगती है। ब्रेकफास्ट के टाइम पे जल्दी बन जाती है। lunch बॉक्स में भी आप दे सकते हो चपाती दाल राइस के साथ। और सैलड भी काट ली थी मैंने बीच में ही, और अभी आटे में हल्का सा नमक डाल करके सॉफ्ट सा डो तैयार किया, इसे ढक करके रखा साइड में। अब चलो धनिया पाउडर बना लेते हैं, ख़त्म हो गया था। तो यहाँ पर एक किलो से थोड़ा कम है, क्योंकि दो पैकेट थे आधा आधा किलो के, तो मैंने एक किलो में से आधा किलो पैकेट में से थोड़ा सा साइड में रख लिया। कई बार खड़ा धनिया चाहिए होता है रेसिपी के लिए, तो बाकी मैंने पूरा इसको गर्म कर लिया है। हल्का सा सेंकने से जल्दी से धनिया पाउडर तैयार हो जाता है। इसके बाद उसको हमने डाला बड़े वाले जार में, और यहाँ पर AGARO Nutri-Max Personal Blender में मैंने ये भी पाउडर तैयार कर लिया। दो तीन दिनों से सोच रही थी बनाना है, फिर बीच बीच में बारिश हो जा, हो जा रही थी तो नमी थी। आज अच्छा तेज़ धूप निकली है, हालांकि <laughs> धूप से दिमाग भी ख़राब है, पर ये ज़रूरी काम था, ये भी हो गया है। तो धनिया पाउडर peesti हूँ मैं हमेशा घर पे, और एक बार पीसो तो काफ़ी लंबे समय चलता है। और ड्राई जार में भर के रख लिया है पाउडर, इसको मैं छानती नहीं हूँ। और आज शुभम का हाफ डे है, मंथ का लास्ट डे है थर्टियथ, तो इसलिए वो जैसे ही मैं रोटी के लिए बनाने का सोची, मतलब अभी स्टार्ट करने वाली थी, शुभम आ गया। तो मुझे हंसी आ गई, हमने कहा शुभम अच्छे टाइम पे आ गया हो, तो मैं सोच ही रही थी शुभम आएगा तब रोटी सेकूँ। फिर मैंने सोचा नहीं बना लेते हैं, थकान हो रही थी मुझे थोड़ी सी, तबीयत मेरी ठीक नहीं है, तो फिर मैंने सोचा इकट्ठे काम करके फिर बैठूँगी, क्योंकि एक बार बैठ जाओ फिर आलस आता और इतने में शुभम आ गया स्कूल से। तो मैंने कहा बस अच्छे टाइम पे तुम आए हो, सबसे पहले तुम्हारी थाली परोसती हूँ, तुम खाना खा लो, बाकी की सब मैं बना के फिर रख दूँगी। और बस ये थाली तैयार है। पनीर की सब्ज़ी बहुत अच्छी है, हरा प्याज पनीर और नहीं, paneer hara pyaz या हरा प्याज पनीर कुछ भी बोलो, और palak lababdar, साथ में गर्मा गर्म चपाती और मूली की सैलड। मूली खाने में बड़ी अच्छी लग रही है इन दिनों, मीठी मीठी सी आ रही है, हालांकि अब तो खैर सीज़न ही है। तो बस आज आप ये सभी रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आएगा तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना है ना, भूलना नहीं है। <laughs> और आप लोग बताते रहते हैं ना बीच बीच में कि क्या बनाया, किसी ने मुझे बताया वड़ा सांभर बनाया, एक दिन मिसल पाव बनाया। अब यार मैं कुछ भी बनाऊं पर जो आप लोग बनाते हो वो मुझे खाने का मन करने लगता है। <laughs> मैं सोच ही रही थी कि मुझे भी बड़ काफ़ी टाइम हो गया भाई, वड़े तो बने ही नहीं। अब फेस्टिवल टाइम आ रहा है, फिर लगता तभी बनाऊंगी, तब शुभी भी आएगी, तो बच्चों को खाने में अच्छा लगता है, बनाने में मज़ा आता है हम लोगों को। Thanks for watching, bye bye.